नमस्कार साथियों, हमारे बहुत से साथियों को मोबाइल से PDF फाइल बनाना नहीं आता है और बहुत से साथियों को यदि PDF फाइल बनाना आता है तो उसकी साइज को कम या ज़्यादा करने में भी उनको समस्या आती है, जिसके कारण उनके बहुत सारे कार्य पेंडिंग हो जाते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको बताऊं तो आप आरजीएचएस का के यदि टीआरएन नंबर जारी करना चाहते हैं तो आपको वहां आरजीएचएस के टीआरएन नंबर जारी करने के लिए एक PDF फाइल की आवश्यकता होती है और वह भी निश्चित साइज में वहाँ PDF फाइल अपलोड होती है। तो आपको यदि PDF फाइल बनाना नहीं आता है और उसकी साइज रिड्यूस करना नहीं आता है तो ऐसी कंडीशन में आप टीआरएन नंबर स्वयं मोबाइल के द्वारा जारी नहीं कर पाएंगे और आप ई मित्र के चक्कर काटेंगे। उसके अलावा हमारे बहुत से ऑफिशियल कार्य होते हैं, जैसे पीएम श्री में आवेदन हुआ, राजश्री में आवेदन हुआ, इन सब में PDF फाइल एक निश्चित साइज में मांगी जाती है और वो आपको बनाना नहीं आती है। तो इस वीडियो में मैं RAM NIwas MEHRA आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप प्रक्रिया बताऊंगा, जिसके माध्यम से आप मोबाइल के थ्रू ही एक निश्चित साइज में PDF बना सकते हैं और अपना कार्य स्वयं कर सकते हैं। आपको कहीं भी ई मित्र की ई मित्र के चक्कर काटने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। जब आप पूरा देख लेंगे इस वीडियो को तो कैपेबल हो जाएंगे कि आपको PDF फाइल मोबाइल से कैसे बनानी है। तो प्रक्रिया बताने से पहले साथियों आपसे मेरा छोटा सा निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के महत्वपूर्ण कंटेंट जो आपकी समस्याओं के समाधान करते हैं वो लगातार मैं चैनल पर आपकी सेवा में प्रेषित करता रहता हूं। तो चलिए साथियों देख लेते हैं कि कैसे आप मोबाइल से PDF की फाइल बनाएंगे और PDF फाइल बनाने के बाद उसकी साइज को रिड्यूस करेंगे, मतलब कम करेंगे या ज़्यादा करेंगे। मोबाइल से PDF फाइल बनाने और उसकी साइज़ को रिड्यूस करने या बढ़ाने के लिए आपको मोबाइल में एक एप्लीकेशन की आवश्यकता होती है। तो आपको सबसे पहले एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए आप ढूंढना होगा आपके मोबाइल में प्ले स्टोर। तो ये जब आपको प्ले स्टोर आपके मोबाइल में मिल जाए, प्ले स्टोर का आइकन इस तरह का दिखाई देता है, तो आपको इस प्ले स्टोर के आइकन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन अब आपके सामने खुलकर आएगी। तो यहाँ ऊपर आपको सर्च बार दी हुई है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल का कीपैड एक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ आपको लिखना है कैम स्कैनर। जैसा साथियों मैंने यहाँ लिखा हुआ है, सिर्फ कैम लिखा है और कैम लिखते ही मुझे यहाँ नीचे मिलने लगा है कैम स्कैनर। यदि आपको नहीं मिलता है ऐसी कंडीशन में आपको पूरा लिख लेना है, जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है ऐसा आपको पूरा यहाँ लिख देना है कैम स्कैनर। यह लिखकर आपको सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे इस तरह से आपके सामने नया इंटरफेस आएगा। जितने भी कैम स्कैनर के ऐप होंगे उन सभी की इंफॉर्मेशन आपके सामने खुलकर आ जाएगी। तो अब आपको ध्यान रखना है साथियों ये वाला स्कैनर आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। कैम स्कैनर के बहुत सारे ऐप है, परंतु जो मैं ऐप आपको बता रहा हूँ document scanner PDF creator name से आपको मिलेगी। आपको देख लेना है, मैंने इसको स्पष्ट हाईलाइट कर दिया है, इसको आपको इंस्टॉल करना है। तो इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुलकर आ जाएगा। अब साथियों मैंने इस ऐप को पहले से इंस्टॉल कर रखा है अपने सिस्टम में, इसलिए मुझे यहाँ ऑप्शन मिल रहा है अनइंस्टॉल और ओपन का, परंतु आपने आपके सिस्टम में इसको इंस्टॉल नहीं कर रखा होगा तो आपको यहाँ नीचे की तरफ ऑप्शन मिलेगा इंस्टॉल का, तो आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा और एप्लीकेशन को इंस्टॉल होने दीजिएगा आपके मोबाइल में। जब एप्लीकेशन आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगी तो उसको आपको अब ढूंढना है। तो ऐप कहाँ आएगी, सबसे एंड में ऐप, जितने भी ऐप आपके मोबाइल में वहाँ आपको सर्च करना करना है तो सबसे एंड में आपको ये ऐप मिल जाएगी। कैम स्कैनर जो आपने डाउनलोड किए उसका नेम आपको इस तरह से दिखाई देगा, डीओसी स्कैनर। तो आपको जब ये दिखाई दे जाए तो इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐप इस तरह से खुलकर आ जाएगी। अब साथियों ये ऐप है जो हम फ्री में यूज़ कर रहे हैं, हमने पेड वर्जन इसका नहीं लिया है, इसलिए ऐप पर एडवर्टाइजमेंट आते हैं। तो जब मेरा आपसे निवेदन रहेगा कि जब आप ऐप का उपयोग करें उस समय आप आपके मोबाइल के इंटरनेट को बंद कर दें, ताकि आपको जो ऐड दिखाई देते हैं वो ऐड यहाँ दिखाई नहीं दे और आपका कार्य आसानी से हो जाए। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पर स्पष्ट आपको मैं यहीं से प्रक्रिया बताता हूँ कि आपको कैसे एक PDF फाइल जनरेट करनी है, कैसे उसकी साइज को रिड्यूस करना है। तो यहाँ आपको कैमरा दिया हुआ है, जिसको मैं हाईलाइट करके आपको बता देता हूँ कि आपको यहाँ कैमरा दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। आप मान लो किसी भी फाइल का फ़ोटो खींचकर उसकी PDF बनाना चाहते हैं तो यहाँ आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके मोबाइल का कैमरा एक्टिव मोड पर आ जाएगा पिक्चर लेने के लिए या PDF फाइल बनाने के लिए। अब आपको यहाँ करना क्या है, यहाँ ऊपर ध्यान रखना है कि आपको एक निश्चित साइज में PDF फाइल की आवश्यकता होती है, तो आप PDF फाइल की साइज़ रिड्यूस करना चाहते हैं, घटाना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ एक सेटिंग का ऑप्शन आपको मिलेगा। जब आप कैमरा ऑन करेंगे तभी आपको ये ऑप्शन मिलेगा, ऐसे ही ऑप्शन आपको यहाँ नहीं मिलेगा। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से और ऑप्शन यहाँ खुलकर आ जाएंगे। जैसे कि ऑप्शन यहाँ आ रहे हैं, सेटिंग का ऑप्शन आपको फिर यहाँ मिलने लगेगा, जिसको मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ। तो आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे अब इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने खुलकर आएगी। तो आपको यहाँ पर आना है नीचे की ओर, जहाँ मैं बता रहा हूँ साथियों मैं शॉर्ट में, एप्लीकेशन में बहुत सारे फीचर है पर मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। तो यहाँ आपको एक ऑप्शन ऑप्शन मिल जाएगा स्कैन क्वालिटी। आप किस क्वालिटी में इमेज को स्कैन करना चाहते हैं तो यहाँ आपको स्कैन क्वालिटी का ऑप्शन दिया हुआ है। अब हमें अधिकतर जगह जो PDF फाइल जो हम अपलोड करते हैं उसकी साइज बहुत कम मांगी जाती है। विभाग द्वारा जो हम हमसे कार्य करवाए जाते हैं वहाँ फाइल की साइज हमसे बहुत कम क्वालिटी में मांगी जाती है। ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे चार ऑप्शन आपके सामने यहाँ खुलकर आएंगे। या तो इमेज को आप हाई क्वालिटी में लेना चाहते हैं, अगर आप इमेज को हाई क्वालिटी में लेंगे तो PDF फाइल की साइज बड़ी बनेगी, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ दूसरे नंबर पर आपको ऑप्शन मिलता है मीडियम क्वालिटी। यदि आप मीडियम क्वालिटी में इमेज लेंगे तो आपकी जो PDF फाइल जनरेट होगी उसकी साइज़ थोड़ी और कम हो जाएगी। मतलब जैसे जैसे हम नीचे की ओर जाएंगे हमारी PDF फाइल की साइज़ है जो वो कम होती चली जाएगी। मतलब आपको चार ऑप्शन यहाँ अवेलेबल करवाए हैं, high quality, medium quality, low quality और कस्टम क्वालिटी। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको यदि PDF फाइल आपकी कम साइज में चाहिए, जहां भी आपको अपलोड करना है वहां कम साइज में चाहिए, तो आप यहाँ लो क्वालिटी भी रख सकते हैं, मीडियम क्वालिटी भी रख सकते हैं या कस्टम क्वालिटी भी रख सकते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल के रूप में आपको बता दूं कि मैं लो क्वालिटी की फाइल चाहता हूं, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना, ये डार्क बिंदु यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ सेलेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने से ये जो बॉक्स है, डायलॉग बॉक्स है, हट जाएगा। अब आपको यहाँ वापस बैक जाने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके जो सिस्टम है उसका कैमरा आपके सामने फिर से ऑन होकर आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ जो क्लोज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये जो ऑप्शन है आपके सामने से हट जाएंगे। अब मान लो कि इसी पेज का हम PDF फाइल बनाना चाहते हैं, तो हमें इसको बिल्कुल मोबाइल को इसके सामने स्थिर करना होगा। जैसे कि अब हो चुका है, जो मैं कक्षा चार की ये पुस्तक है इसकी एक PDF फाइल आपको बना के बता रहा हूँ। आज मेरी छुट्टी है, पार्टी है, इसकी हमें PDF फाइल बना ली है। तो अब आप यहाँ पर स्थित अपने कैमरे को कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पिक्चर खींचने के लिए कैमरा दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। मतलब इस, इसका पिक्चर अब हमारे इसमें आ चुका है मोबाइल में। अब आप इस जो ये टेढ़ी मेढ़ी साइज है उसे क्रॉप करना चाहते हैं तो आपको यहाँ आगे पीछे करने के लिए दिया हुआ है कि आप कौन सी जगह को रखना चाहते हैं, कौन सी जगह को काटना चाहते हैं। तो आप यहाँ से इसे पिक्चर को सेट कर सकते हैं कि भाई मुझे इतनी ही जगह रखनी है। अब जैसे मैं सेट कर रहा हूँ, इमेज टेढ़ी थी तो मैंने सीधी करने का प्रयास किया। अब आपने इसका पिक्चर ले लिया। मान लो आपकी जो फाइल है दो, दो पेज की PDF आपको बनानी है, तो अब ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, तो आपको इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। और साथियों यहाँ मैं और फीचर पहले कंटिन्यू वाले ऑप्शन को बताने से पहले और फीचर आपको यहाँ क्लियर कर दूं कि यदि आप इस फाइल को क्या है रोटेट करना चाहते हैं, तिरछी करना चाहते हैं, घुमाना चाहते हैं, तो आपको यहाँ रोटेट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। उसके अलावा आप फाइल को क्रॉप करना चाहते हैं तो ऑलरेडी आपको यहाँ क्रॉप के ऑप्शन तो जैसे ही आप पिक्चर लेंगे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। उसके अलावा डीओसी फाइल का नेम आप रखना चाहते हैं तो वो यहाँ से कर पाएंगे। तो मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम यदि इस फाइल को रोटेट करना चाहते हैं, मान लो कि ये जो मैंने पिक्चर ली है ये गलत साइड में मेरे पास आ गई है, हमें हम इसे रोटेट करना चाहते हैं तो हमें यहाँ रोटेट का ऑप्शन दिया हुआ है, हम इसे इस पर क्लिक करके रोटेट कर सकते हैं। तो जो भी पोजीशन, जिस भी पोजीशन में आप फाइल को रखना चाहते हैं ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। अब आपको यहाँ एक क्रॉप फ्री का ऑप्शन दिया हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो जितनी भी आपके कैमरे की साइज़ थी उस हिसाब से ऑटोमेटिकली ये जो इमेज है ऑटोमेटिकली कटेगी, परंतु आपको जितनी आवश्यकता है आप आराम से यहाँ से काट लीजिए जो आपको यहाँ दिया हुआ है, क्योंकि आप क्रॉप फ्री करेंगे तो जो मोबाइल है अपने हिसाब से इसे क्रॉप करेगा। उसके बाद यदि आप डॉक्यूमेंट का नेम रखना चाहते हैं तो मैंने आपको यहाँ क्लियर किया है कि डॉक्यूमेंट का नेम आप कैसे रखेंगे, यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ इसे काट दीजिएगा। आप यहाँ जो भी डॉक्यूमेंट का नेम रखना चाहते हैं वो लिख लीजिएगा। आपने मान लो ये डॉक्यूमेंट का नेम रख लिया। अब बात आती है कि ये तो एक पेज आपने कंटिन्यू एक पेज का फ़ोटो लिया है, एक पेज की आप PDF बनाना चाहते हैं या उससे ज़्यादा की बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का। इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने अब इस तरह से इंफॉर्मेशन खुलकर आ जाएगी। अब आपको यहाँ देखना है, पहली जो फाइल आपने पहला एक पिक्चर लिया है वो आपको यहाँ दिखाई देता रहेगा कि आपने एक पेज का PDF बनाने के लिए फ़ोटो खींचा था, वो यहाँ रखा हुआ है। अब आप मान लेते हैं हम कि यदि हम दूसरे पेज की पिक्चर लेना चाहते हैं और उसे PDF में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम इस तरह से, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे पेज को पहले हम सेट कर लेंगे अच्छे से, उसके बाद उसकी पिक्चर लेंगे। पिक्चर लेने के लिए वही आपको कैसे लेनी है, यहाँ आपको जो कैमरा है उस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली जो ये है कुछ टाइम आपको हाथ को स्थिर रखना है, आपको हाथ को हिलाना नहीं है ताकि जो आपकी इमेज ली जाए वो सही इमेज आए। अब मान लो कि आप इमेज ये आ चुकी है हमारे सामने, हम इसको क्रॉप करना चाहते हैं या थोड़ा ऊपर नीचे करना चाहते हैं तो हम यहाँ से इसको सेटिंग कर लेंगे। उसके बाद आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो इमेज आपके पास आई है वो सही आई है या नहीं आई है। यदि आपसे गलत इमेज चूज़ हो गई है या आपने गलत पिक्चर ले लिया है तो आपको यहाँ रीटेक का ऑप्शन दिया हुआ है। आप रीटेक पर क्लिक करेंगे, जैसे रीटेक पर क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने जो कैमरा है वो ऑन हो जाएगा, फिर से आप यहाँ से पिक्चर ले सकते हैं। अब आप यदि और पेज जोड़ना चाहते हैं, मान लो मैंने दो पेज की आपको स्कैन करके बता दिया है। यदि आप तीसरा पेज और जोड़ना चाहते हैं इसमें तो आपको यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है, इस कंटिन्यू पर आप क्लिक कर लीजिएगा। और यदि आप नहीं जोड़ना चाहते हैं, बिल्कुल आपका कार्य अब हो गया है, तो आप मोबाइल के बटन को, जो बैक बटन होता है आपके मोबाइल में, उस पर आपको यहाँ एक बार प्रेस कर देना है। जैसे आप बैक पर प्रेस करेंगे इस तरह से आपके सामने आप, आपके मोबाइल का कैमरा वापस ऑन हो जाएगा। अब जब कैमरा आपके सामने ऑन हो रहा है तो इधर आपको यहाँ देखना है या राइट का निशान मिलेगा, मतलब आपने दो पिक्चर ले ली है, दो ही पिक्चर की आपको PDF बनानी है, तो आपको उस राइट वाले निशान पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप राइट पर क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन अब आपके सामने खुलकर आ जाएगी। अब साथियों आपको यहाँ ध्यान रखना है, मैं हर फीचर को आपको यहाँ क्लियर कर रहा हूँ, परंतु आपको ध्यान रखना है कि आप यदि इस ये जो इमेज आई है, जैसे आपको गलत लगता है कि ये इमेज गलत है, अभी आप इसे काटना चाहते हैं, तो यहाँ आपको क्रॉप का ऑप्शन दिया हुआ है या एडिट का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप इस इमेज को काटना चाहते हैं तो ये इस तरह से मान लो मैं जो आपको यहाँ काट के बता रहा हूँ साथियों, मैं आपको सिर्फ इस वीडियो में समझा रहा हूँ, तो आपको इस बात को ध्यान में रखना है कि ये मैं जो आपको यहाँ क्लियर PDF नहीं बता रहा हूँ, परंतु आपको यहाँ काट छांट कैसे करनी है आपकी PDF में वो प्रक्रिया बता रहा हूँ। इस तरह से आप काट लेंगे। यदि आप इमेज को रोटेट करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके आप इमेज को रोटेट कर सकते हैं और आपका सारा कार्य हो गया है। तो आपको यहाँ एरो का निशान दिखाई देगा, इस एरो वाले निशान पर क्लिक कर लेना है। अब आपको साथियों यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि पहले नंबर पर हम बात करें तो कलर फिल्टर आपको यहाँ दिया हुआ है। कलर फिल्टर आप अब जो ये इमेज आ रही है हमारे पास, ये कलर में आ रही है, रंगीन आ रही है। आप इसे यदि रंगीन में रखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, परंतु आप इसे ब्लैक एंड वाइट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत से फिल्टर आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, तो आप यहाँ इन फिल्टरों का उपयोग करके इसको, जैसे मैं ब्लैक एंड वाइट फिल्टर पर क्लिक कर देता हूं तो ये इमेज जो है या ये PDF जो है ब्लैक एंड वाइट रूप में हमारे सामने आएंगी। दोनों पेज पे आपको ब्लैक एंड वाइट दिखाई देंगे, भले ही आप एक पेज पे कर रहे हो। तो अब हमने यहाँ ब्लैक एंड वाइट पर सेलेक्ट कर लिया है। ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर कि आप कौन सा फिल्टर यूज़ करना चाहते हैं। जब आप ब्लैक एंड वाइट पर रखेंगे या कलर पर रखेंगे, जिस पर भी रख लेंगे, उसके बाद आपको यहाँ एक राइट का निशान दिखाई देगा, तो इस राइट के निशान पर आपको क्लिक कर लेना है, मतलब अब आपका काम हो चुका है। तो आप इस तरह से पूरी जो आपकी जो इमेज है उसको PDF में सही तरीके से आपने जांच लिया है कि मुझे यही PDF फाइल बनानी है, तो आपको यहाँ फिर राइट का निशान दिखाई देगा। इस राइट के निशान पर फिर से आपको क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर वापस आ जाएगी। अब साथियों यहाँ से काम शुरू होता है। यहाँ हमारे बहुत से साथियों को दिक्कत आती है कि अभी जो हमने कार्य किया है ये अधूरा किया है, ये अब PDF फाइल अब बनेगी। तो इसके लिए आपको यहाँ ऑप्शन अवेलेबल करवाया हुआ है ओपन PDF, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दिखाई देंगे दो ऑप्शन। पहला जो ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ Create PDF for for this file only और create PDF for entire document. तो आपके लिए ये लागू रहेगा कि या आप एक पेज को PDF में रखना चाहते हैं या पूरी फाइल को PDF में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो आपको यहाँ क्लिक कर लेना है create PDF for entire document. तो आपको यहाँ पर जैसे आपने क्लिक किया, जो दो पेज आपने आप स्कैन किए थे वो दोनों पेज आपके सामने यहाँ आ चुके हैं। अब आप यहाँ चाहते हैं कि इसकी साइज की बारी आती है आपको कि इसकी साइज, जैसे दो पेज है आपके पास, इसकी साइज आपको रिड्यूस कैसे करनी है, तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो यहाँ देखना है कितनी साइज में ये फाइल हमारी क्रिएट हुई है। ये साइज है इस फाइल की दो सौ तिरानवे के बी। अभी फ़िलहाल वर्तमान में यदि हम इसे सेव करेंगे या कहीं शेयर करेंगे तो दो सौ तिरानवे के बी में ये फाइल जाएगी। परंतु आप चाहते हैं कि इस फाइल की साइज़ आपके सामने रिड्यूस हो जाए क्योंकि ये ज़्यादा हो गई है। मान लो आपको तो 100 के बी में ही चाहिए या 150 के बी में ही चाहिए, ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ कोने में ऑप्शन अवेलेबल करवाया हुआ है कंप्रेस का, तो आप कंप्रेस पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे कंप्रेस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन अब खुलकर आ जाएगी। अब आपको यहाँ देखना है, यहाँ पर आपको एक अलग रंग में एक लो, यहाँ आपको लो दिखाई देगा, यहाँ गुड दिखाई देगा, यहाँ हाई दिखाई देगा। तो अब आप इसकी साइज़ को कम करना चाहते हैं तो आप यहाँ हाई के यहाँ अपनी फिंगर को रखिएगा और नीचे की ओर चलिएगा, मतलब आपको लेफ्ट हैंड की ओर चलना है। जैसे आप इधर जाएंगे फाइल की साइज़ ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगी। आप यहाँ देख रहे हैं जैसे मैं इधर की ओर ला रहा हूँ तो फाइल बनती है मेरी दो सौ तिरानवे के बी। यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ है कि फाइल कितने के बी की है, दो सौ तिरानवे के बी की है। परंतु हम इसे लो करते हैं, मान लो यहाँ बीच में लाकर इसे छोड़ देते हैं तो फाइल हमारी हो जाती है कितने के बी की हो जाती है वो यहाँ आपको स्पष्ट दिखाई देगा, दो सौ नवासी के बी की हो जाएगी। और हम बिल्कुल लो पर ले जाएंगे तो फाइल कितने की हो जाएगी, अब आपको यहाँ स्पष्ट दिखाई देने लगा है फाइल की साइज़ क्या हो चुकी है, एक सौ छप्पन के बी की हो चुकी है। तो इस तरह आप फाइल की साइज़ को घटा और बढ़ा सकते हैं। और, और भी आपको फाइल को छोटा करना है तो मैंने कह दी आपको बिल्कुल इस वीडियो के आरंभ में बता दिया है कि आपको क्या करना है। जो आपका कैमरे की सेटिंग आप करेंगे वो लो पर रखेंगे। तो एक, एक तरीका तो ये हो जाएगा फाइल की साइज़ को छोटा करने का। दूसरा तरीका मैं आपको ये बता देता हूँ, ये प्रैक्टिकल मेरा किया हुआ है कि यदि आपसे बहुत ही छोटी साइज में मांगा जाता है कि आप बहुत छोटी साइज आनी चाहिए और आप इसके थ्रू, क्योंकि आपको यहाँ दो ऑप्शन दिए जाते हैं, इस बात को ध्यान रखना है कि आपको हाई कंप्रेस का भी यहाँ ऑप्शन मिलता है, लेकिन ये पेड है साथियों, आप इसे ऑन करेंगे तो आपसे ऐप पैसा मांगेगी। ऐसी कंडीशन में आपको बहुत ही कम साइज में मान लो करना है, कंप्रेस करनी है, फाइल को छोटा करना है, तो आप क्या कीजिएगा, आपके मोबाइल को जब पिक्चर लेते हैं तो आप जिस भी, भी जिस भी परिपत्र की या पत्र की पिक्चर ले रहे हैं, आप आपके मोबाइल को थोड़ा दूर कर दीजिएगा, उससे दूर से फ़ोटो लीजिएगा। सिंपल सी भाषा में कहूँ तो आप दूर से फ़ोटो लीजिएगा। जैसे ही आप दूर से फ़ोटो लेंगे तो आपकी छोटी इमेज आएगी। छोटी इमेज आने के बाद उसे आप क्रॉप करेंगे तो इमेज आपके सामने इस तरह से आएगी और ऑटोमेटिकली उसकी साइज ही कम आएगी। तो आप जिस भी साइज में उसको फिर कन्वर्ट करना चाहते हैं फिर आप इसका उपयोग कीजिएगा और आगे पीछे करके उसकी साइज़ को कम करने का प्रयास कीजिएगा, आप साइज़ को कम कर पाएंगे। तो जब आप श्योर हो जाएं कि जिस साइज़ में आपको फाइल चाहिए थी वो फाइल आपकी यहाँ बन चुकी है, तो अब आपको यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है, यदि आप कहीं इसको शेयर करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आपको यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है शेयर का, तो आप यहाँ क्लिक करके इसे शेयर कर सकते हैं। कहीं भी वो आपको व्हाट्सएप पे भेजना है, टेलीग्राम पे भेजना है या अन्य जगह भेजना है तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। उसके बाद आगे ऑप्शन आपको यहाँ सेव का मिल जाता है। आप आपके डॉक्यूमेंट फाइल में इसको सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ सेव पर क्लिक कर लीजिएगा। तो जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह के ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। तो आप चाहे तो इसे इंटरनल स्टोरेज में सेव कर सकते हैं, माय डॉक्यूमेंट में सेव कर सकते हैं, गूगल ड्राइव में सेव कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप आपकी फाइल को कहाँ सेव करना चाहते हैं। जब आप इसे सेव कर लेंगे तो आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि जहां भी आप सेव कर रहे हैं उसका पता आप रखें, ताकि जब आपको इसको अपलोड करने की आवश्यकता हो तो ज़्यादा फाइल को ढूंढना ना पड़े। तो इस तरह से साथियों आप मोबाइल की सहायता से ही किसी भी फाइल को PDF फाइल के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको जो मैंने प्रक्रिया सिखाई है वो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। और यदि ये प्रक्रिया आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। और हाँ साथियों, जो मैंने आपको ऐप बताया है, इस ऐप से मैंने कोई पैसा नहीं लिया है, इसका एडवर्टाइजमेंट करने के लिए मैंने कोई पैसा नहीं लिया है। सिर्फ आप मैंने आपको प्रक्रिया बताने का प्रयास किया है कि आप आसानी से किसी भी फाइल को PDF फाइल में कन्वर्ट इस ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। और यदि आपके पास, आप मेरे से ज़्यादा जानते हो साथियों, बहुत से साथी हमारे विद्वान साथी है जो जानते हैं कि इससे भी बढ़िया स्कैनर और हो सकता है, तो आपकी नज़र में इससे बढ़िया कोई स्कैनर हो जो PDF फाइल को आसानी से और कम साइज में कन्वर्ट कर सकता हो, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में उस उस स्कैनर का नाम अवश्य लिखिएगा। मिलते हैं साथियों इसी तरह के नवीन और अहम अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।